फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का मेरे YouTube channel design idea center में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको 32 चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग फोर टक्स वाले ब्लाउज़ की हम कटिंग और स्टिचिंग करेंगे और बहुत सुंदर हम बैक और स्लीव्स में डिज़ाइन भी बनाएँगे। तो वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, ये मैंने ब्लाउज़ लिया हुआ है, ठीक है। ये इस तरह मेरा, और इसका जो मैं आपको ब्लाउज़ है वो भी दिखा देती हूँ। ऑर्गेन्जा फैब्रिक में हम बहुत ही सुंदर बनाएँगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए हम क्या करते हैं, इसकी करेंगे हम कटिंग। तो देखिए यहाँ पे ये जो मैंने कपड़ा है वो रेड कलर का लिया हुआ है, ठीक है, अस्तर लिया हुआ है रेड कलर का। और सबसे पहले देखिए हम बैक पार्ट की कटिंग शुरू करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बैक पार्ट की कटिंग करने के लिए सबसे पहले मैं इसकी लेती हूँ लेंथ, कि हमें तैयार ब्लाउज़ की जो लेंथ है वो कितनी रखनी है। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे हम, इसके अंदर हम लेंथ लेंगे। तो देखिए यहाँ पे इस ब्लाउज़ की जो तैयार लेंथ है वो मैं रखूँगी साढ़े तेरह इंच, ठीक है। साढ़े तेरह इंच पे मैं इसको तैयार रखूँगी और यहाँ से मैं इसमें हाफ इंच मैंने नीचे मार्जिन के लिए और हाफ इंच मैंने बैक और फ्रंट के शोल्डर जॉइंट होने के लिए लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी टोटल लेंथ लेंगे। तो इसकी टोटल लेंथ मैंने रखी है साढ़े चौदह इंच। तो साढ़े चौदह इंच पे मैं मार्किंग करूँगी इस तरीके से, ठीक है। देखिए फिर हम यहाँ पे लेंगे शोल्डर। तो देखिए थर्टी टू चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे शोल्डर लेंगे पाँच इंच, ठीक है। शोल्डर मैंने यहाँ पे लिए हैं पाँच इंच। और फिर हम यहाँ पे लेंगे आर्मोल का नाप। तो आर्मोल यहाँ पे मैं ले रही हूँ सवा पाँच इंच। यहाँ पे अब मुझे इसमें रखना है तो आर्मोल का नाप। तो देखिए यहाँ पे शोल्डर मैंने लिए है पाँच इंच और आर्मोल लिए मैंने five point two five inch यानी सवा पाँच इंच, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब क्या करना है, अब लेना है चेस्ट का नाप। तो 32 चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग हम चेस्ट का चौथा भाग निकालेंगे, ठीक है। अगर चौथा भाग निकालना नहीं आता तो भी मैं आपको इंच टेप से निकाल बताती हूँ सबसे सरल तरीका चौथा भाग निकालने का। तो देखिए ये यहाँ पे 32 आ रहा है और इस इंच टेप को हम कर लेंगे दो बार फोल्ड, ठीक है। तो इस तरीके से इसका चौथा भाग आ जाएगा आठ इंच। और फिर देखिए यहाँ पे हम चौथा भाग लेंगे आठ इंच, ठीक है। चेस्ट का चौथा भाग लेंगे आठ इंच और फिर यहाँ पे लेंगे एक्स्ट्रा मार्जिन। तो मार्जिन चाहे तो आप डेढ़ इंच भी रख सकती हो या दो इंच भी रख सकती हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं डेढ़ इंच मार्जिन रख रही हूँ।
देखिए फिर क्या करेंगे, हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरीके से यहाँ पे, ठीक है, सीधी। फिर हमें यहाँ पे गोलाई देनी है। तो गोलाई आप दो तरीके से देख सकते हो। एक तो आप डायरेक्ट दे सकते हो इस तरीके से, यहाँ से आपको डेढ़ इंच की गोलाई देनी है, ठीक है। और एक तरीका और है गोलाई देने का, सबसे पहले आप हाफ इंच बाहर की तरफ लीजिए इस तरीके से और इसको आप मिला देना शोल्डर से इस तरीके से, ठीक है। शोल्डर से इसे मिला दीजिए और फिर देखिए यहाँ से आप वन इंच की गोलाई दे सकते हो। तो ये इतना ही आपका जितना हमने डेढ़ इंच पे मार्किंग की है उतना ही आएगा, ठीक है। तो ये दो तरीके हैं गोलाई देने के। तो देखिए यहाँ पे मार्किंग कर देंगे, तो इस तरीके से दे सकते हो गोलाई। मैंने दे दी है गोलाई, ठीक है। फिर देखिए फिर हमें यहाँ पे लेना है नीचे कमर का नाप, ठीक है। तो कमर है वो है छब्बीस इंच, तो अब यहाँ पे छब्बीस का हम चौथा भाग निकालेंगे। तो आप जो मेज़रमेंट ले वो आप अपने ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग लिए, चेस्ट और वेस्ट का, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अब मैं कमर है छब्बीस इंच, तो इसका भी मैं चौथा भाग आपको निकाल के बता देती हूँ। तो जैसे हमने चेस्ट का निकाला था ना, ठीक उसी तरीके से यहाँ पे भी हमें आ, कमर का निकालना है। तो देखिए छब्बीस यहाँ पे आ रहा है, इसको हम इस तरीके से इंच टेप को कर लेंगे दो बार फोल्ड, तो आ जाएगा साढ़े छः इंच, ठीक है। तो यहाँ पे हम साढ़े छः इंच पे मार्किंग करेंगे इस तरीके से। और फिर लेंगे हम जो एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था वो लेंगे। तो एक्स्ट्रा मार्जिन लिया हमने डेढ़ इंच का, तो यहाँ पे भी डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे और एक इंच हम और लेंगे। तो एक इंच ये हमने क्यों लिया ये मैं बताऊंगी। ये हमने प्लेट्स के लिए लिया, यानी जो बैक पार्ट्स में हमारी प्लेट्स आती हैं ना इधर इस तरीके से हाफ हाफ इंच की, तो इस तरीके से हमें ये एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का और लेना पड़ता है, जिस तभी हमारी एकदम फिटिंग बनती है, परफेक्ट ब्लाउज़ बनता है, ठीक है। तो ये देखिए ये मैंने टोटल जो मार्किंग है वो ब्लाउज़ की कर ली है, मेज़रमेंट ले लिया है। तो फ्रेंड्स अगर यहाँ तक अगर आपको कोई भी बात समझ में नहीं आई हो, चेस्ट और वेस्ट के नाप में कोई भी अगर दिक्कत हो रही हो गोलाई में या कहीं पे भी, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है। तो ये देखिए ये मैंने बैक पार्ट का जो पैटर्न है वो ड्रॉ कर लिया है इस तरीके से। फिर हमें यहाँ पे लेना है नेक विड्थ। नेक की जो विड्थ है वो मैं यहाँ पे देखिए सबसे पहले लूँगी नेक की विड्थ। तो नेक की विड्थ यहाँ पे मैं रखूँगी दो इंच, ठीक है।
और ज़्यादा नहीं लेंगे हम। और इसकी जो लेंथ है वो मैं यहाँ पे ले रही हूँ नौ इंच। और यहाँ पे मैं एक बॉक्स बना लेती हूँ इस तरीके से। तो ये जो मैंने नॉर्मल लेंथ होती है बैक पार्ट की, उस हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए अब इसकी जो विड्थ है वो मैं ले रही हूँ, इसकी विड्थ है वो मैं ले रही हूँ तीन इंच, ठीक है। और अब देखिए यहाँ पे मैंने विड्थ तीन इंच ली है और इस तरीके से इसका हम एक बॉक्स बना लेंगे सिंपल। और यहाँ पे देंगे हम गोलाई। यहाँ पे गोलाई देखिए, यहाँ पे गोलाई देंगे एक इंच की। एक इंच की मैं यहाँ पे गोलाई दूंगी इस तरीके से। तो ये जो नॉर्मल नेक होता है वो हमारा बन जाएगा सिंपल नेक, ठीक है। तो ये मैंने एक पैटर्न बताया है, आगे जब मैं इसमें बैक में डिज़ाइन बनाऊंगी तब ये नेक कट कर लेंगे। अभी मैं ये जो इतना पैटर्न मैंने कट किया है बैक पार्ट का उसको कट कर लेती हूँ। बैक पार्ट का जो ड्रॉ किया है पैटर्न उसको कट कर लेती हूँ, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक तरीका बताया है कि आप नॉर्मल नेक किस तरीके से बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको कट कर लेती हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने बैक पार्ट का जो नॉर्मल पैटर्न ड्रॉ किया था उसको कट कर लिया है, ठीक है। नेक की कटिंग मैं आपको बाद में बताऊंगी। सबसे पहले मैं इसके अंदर आपको प्लेट्स का मेज़रमेंट बता देती हूँ किस तरीके से डालना है। तो देखिए यहाँ पे ये जो बीच में आ रहा है ये इसका सेंटर पॉइंट है। तो यहाँ से हम लेंगे विड्थ, ठीक है, टक्स के लिए। तो टक्स के लिए विड्थ ले रही हूँ मैं चार इंच और यहाँ से इसकी लेंथ लेंगे हम। तो लेंथ यहाँ पे मैं ले रही हूँ साढ़े चार इंच, ठीक है, साढ़े चार इंच मैं इसकी लेंथ ले रही हूँ। और इसी तरीके से आपको दूसरी तरफ भी टक्स डाल लेना है इस तरीके से। विड्थ रखी है मैंने चार इंच और लेंथ रखी है मैंने साढ़े चार इंच, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों तरफ जो प्लेट्स है वो डाल ली है। अब हम आगे करेंगे फ्रंट पार्ट की कटिंग, यानी फोर टक्स वाले जो आगे का पार्ट होता है वो बनाएंगे। तो आगे हम उसको कट करते हैं।